नमस्कार निशामदुलिका.com में आपका स्वागत है आज हम ब्रेट का हलवा बनाएंगे जो बहुत ही स्वाधिस्त बनता है और बड़ी जल्दी बन जाता है तो आये देखें ब्रेट का हलवा बनाने के लिए हमें किन चीजों की आवश्यक्ता होगी ये 5 ब्रेट ले लिए हमने आठे की ब्रेट ली जा सकते हैं या मैदा की या मल्टी ग्रेंड ब्रेट कोई भी ब्रेट ले सकते हैं दूद 300 ग्राम चीनी 1 3rd कप एक तेहाई कप ले ले 50-60 ग्राम घी 2-3 टेबल स्पून काजू 10 बारा बादाम 10 बारा और 4 इलायची छील करके छोटी इलायची उ सबसे पहले हम पैन गरम करेंगे और ब्रेट को तुकड़ों में तोड़ लेंगे छोटे-छोटे तुकड़े कर लेंगे प्रेट के यह ब्रेट को हमने तोड़ लिया और अब हम दो चमच खी पैन में डाल देंगे धी मेल्ट होने पर यह ब्रेट के टुकड़े डाल देंगे और इन्हें चमचे से चलाते हुए ब्राउन होने तक भूलेंगे कि थोड़े हलके से ब्राउन हो जाएं ब्रेट यह ब्रेट हमारी हलके ब्राउन हो गई है और अब हम इसमें दूट डाल देंगे और चीनी डाल देंगे जब तक ब्रेट नरम होती है तब तक हम काजू काट करके तयार कर लेते हैं तो एक काजू के पांचे टुकड़े करते हुए काट लेंगे कुछ काजू हम दो पीसे में काट ले दें जस्ट एक काजू के दो टुकड़े करते हुए ब्रेट नरम हो गए है तो अभी ने दबा करके हम बारिक कर लेंगे यह बादाम भी हम पतले-पतले काट लेंगे इसको बिलकुल जो भी ब्रेड के हमें तुकड़े दिखाई देंगे उन्हें हम बारिक कर लेंगे दबा करके इसमें हम और घी डालेंगे और हल्वे को अच्छे से एक-दू मिनिट पकाते हैं हल्वे में हम यह काजू और बादम डाल देंगे थोड़े से बादम बचा लेंगे वह हम हल्वे के ऊपर से सजाएंगे विलाइची भी डालके मिला देंगे लेस बंद कर देंगे और ये घी हम सारा ही डाल देंगे बोड़ा हल्वा ग्रीजी-ग्रीजी दिखता है बहुत संदर लगता है और खाने में टेस्टी तो होता ही है हल्वा तयार हो गया है प्रेट का स्वादिस्ट हल्वा तयार है यह आप सबको बहुत पसंद आएगा आप यह हल्वा बनाएए और अपने अनभव निशामदलिका.com पर शेयर कीजिए एक बार फिर मिलते हैं निशामदलिका.com पर